सुप्रभात, कक्षा दूसरी, विषय हिंदी, उप विषय पाठ चार, बुद्धिमान कौन? पुस्तक का नाम नई गुलमोहर, हिंदी पाठ्य पुस्तक व्याख्यान दो। कल हमने पाठ चार को पढ़कर समझा था। आज हम पुनः पाठ चार को पढ़ेंगे तथा उसमें आए कठिन शब्द, अर्थात जो आपको पढ़ने में मुश्किल लगते हैं शब्द, उसको जानेंगे। व शब्दार्थ, अर्थात जो मुश्किल शब्द है उनके अर्थ को भी जानेंगे और उसमें आए प्रश्नों के उत्तर भी करेंगे। तो चलिए पहले हम पाठ को पढ़ते हैं। सभी अध्यापक अंश को कक्षा में सबसे बुद्धिमान मानते थे और उससे बेहद प्यार करते थे। इसे देखकर कक्षा के कुछ छात्र ईर्ष्या करते थे। एक दिन उन्हीं में से एक छात्र प्रणव ने अपने अध्यापक से पूछा, सर, अंश में ऐसी कौन सी विशेष बात है जो अन्य छात्रों में नहीं है? आपने देखा मैं यहाँ रुक गई क्योंकि यहाँ पर कोमा है और यहाँ मैंने प्रश्न के रूप में प्रश्न पूछा जो अन्य छात्रों में नहीं है। क्या हम बुद्धिमान नहीं हैं? आप सदैव अंश की ही प्रशंसा करते हैं। इसका मतलब है कि अंश के अलावा बाकी छात्र मूर्ख हैं। यह सुनकर अध्यापक मुस्कुरा दिए। कुछ सोचकर उन्होंने श्यामपट्ट पर एक लकीर खींच दी। फिर सभी छात्रों से बोले, जो इस लकीर को बिना कहीं से काटे या मिटाए छोटा कर देगा, वही सबसे बुद्धिमान होगा। सभी छात्र एक दूसरे का मुँह देखने लगे और चुपचाप बैठे रहे। अध्यापक ने सभी छात्रों से कई बार कहा, लेकिन किसी को कुछ भी सूझ नहीं रहा था।
अंत में अध्यापक ने अंश की ओर देखा। अंश उठा और उसने श्याम पट पर उस लकीर के बराबर में एक बड़ी लकीर खींच दी। अध्यापक ने छात्रों से कहा, देखो, अब पहली लकीर बिना कहीं से काटे या मिटाए छोटी हो गई। अध्यापक अंश की सूझबूझ और बुद्धिमानी की प्रशंसा करने लगे। यह देखकर प्रणव लज्जित हो गया। वह अंश के पास गया और बोला, मित्र, मुझे क्षमा कर दो। मुझे तुम्हारे लिए ईर्ष्या का भाव नहीं रखना चाहिए था। अंश बोला, कोई बात नहीं, तुमने अपनी गलती मान ली, बस बात खत्म। हम अब से पक्के मित्र हैं। उस दिन के बाद से प्रणव ने अध्यापक से अंश की कभी शिकायत नहीं की। तो बच्चों, अब आप समझ गए हैं कि बुद्धिमान व्यक्ति ही सर्वत्र प्रशंसा होती है। तो इस प्रकार आपको अपने पाठ को पढ़ना है। तो सबसे पहले हम कठिन शब्द करेंगे। कठिन शब्द क्या है? जो हम पढ़ रहे थे, उसमें जो शब्द आए थे, जिनके उच्चारण को पढ़ने में समय लग रहा था, वह हमारे कठिन शब्द कहलाते हैं। तो सबसे पहले कठिन शब्द है बुद्धिमान। अब आप जब भी इस शब्द को देखें तो आप पहले दोहराए बु, द, धी, बुद्धि, मान। तो ये शब्द बन गया बुद्धिमान। अगर आपको श्रुतलेख के रूप में भी अगर कोई बोले, कैसे लिखेंगे आप? बु, द, अ, द धी, बुद्धिमान। जब बड़े शब्द होते हैं, हम उन्हें आधा आधा करके पढ़ सकते हैं। इस प्रकार मैंने पढ़ा बुद्धि, फिर पढ़ा मान, बुद्धिमान। अब है दूसरा शब्द, ये भी देखो बड़ा है, अब कैसे पढ़ेंगे हम इसे? आदर्श याम श्याम प ट ट पट। तो अब मैंने आधा करके पढ़ा श्याम पट श्याम पट।
तीसरा शब्द है, अब आप इसमें देखिए ईर्ष्या मत पढ़ना, ईर्ष्या, क्योंकि ये र की आवाज़ है। ईर्ष्या, ये शब्द है ईर्ष्या। नंबर तीन पे क्या लिखा हुआ है? ईर्ष्या। नंबर चार दिया है लज्जित। नंबर चार पे क्या लिखा है? लज्जित। नंबर पाँच है सर्वत्र नहीं है ये भी, ये र पढ़ना है, सर्वत्र। जब ये मात्रा ऊपर रेफ की मात्रा होती है तो आपने स के बाद र का उच्चार करना है। सर्वत्र नहीं पढ़ना, सर्वत्र सर्वत्र सर्वत्र। छठा है, इसमें भी देखो रेफ की मात्रा आई, मूर्ख। अगर आप मूर्ख लिख देंगे तो वो गलत हो जाएगा, मूर्ख नहीं है, मूर्ख बोला तो आपने ख के ऊपर रेफ की मात्रा अर्थात र की आवाज़ होती है ये, मूर्ख। एक बार पुनः पढ़ते हैं इन छह शब्दों को। बुद्धिमान, देखो जब बड़ा शब्द आया मैंने आधा आधा करके पढ़ा, बुद्धिमान बुद्धिमान, श्याम पट, ईर्ष्या, लज्जित, सर्वत्र, मूर्ख। अब अगला देखते हैं नंबर सात पे। नंबर सात शब्द है अध्यापक अध्यापक। आठवां शब्द है लकीर लकीर। नौवां शब्द है प्रशंसा। आपका ये श के ऊपर जो बिंदी है वह न की आवाज़ दे रहा है, प्रशंसा। तो ये प्रशंसा शब्द है। तो नौवां शब्द क्या है? प्रशंसा। दसवां शब्द है छात्र। ग्यारहवां शब्द है सूझबूझ सूझबूझ। बारहवां शब्द है क्षमा क्षमा। एक बार पुनः पढ़ते। सातवां शब्द है अध्यापक। आठवां शब्द है लकीर। नौवां शब्द है प्रशंसा। दसवां शब्द है छात्र। ग्यारहवां शब्द है सूझबूझ और बारहवां शब्द है क्षमा। अब आगे और भी कठिन शब्द आए। तेरहवां शब्द है सदैव सदैव। चौदहवां शब्द है प्यार। चौदहवां शब्द है प्यार।
पंद्रहवां शब्द है व्यक्ति। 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 सोलहवां शब्द है पक्के। सोलहवां शब्द है पक्के। सत्रहवां शब्द है मुँह। मुँह। अठारहवां शब्द है मुस्करा। अठारहवां शब्द है मुस्करा। और उन्नीसवां शब्द है अंश। अंश। और बीसवां शब्द है प्रणव। प्रणव। एक बार पुनः पढ़ते हैं। तेरहवां शब्द है सदैव। चौदहवां शब्द है प्यार। पंद्रहवां शब्द है व्यक्ति। सोलहवां शब्द है पक्के। सत्रहवां शब्द है मुँह। अठारहवां शब्द है मुस्कुरा। उन्नीसवां शब्द है अंश। और बीसवां शब्द है प्रणव। तो आपने यदि इन कठिन शब्दों को पढ़कर तथा लिखकर अभ्यास करेंगे तो आपको पाठ पढ़ने में आसानी हो जाएगी। अब हम करेंगे शब्दार्थ। शब्दार्थ अर्थात शब्दों के अर्थ को जानेंगे। तो सबसे पहला शब्द देखते हैं, क्या दिया है? बुद्धिमान। पहला शब्द है बुद्धिमान, जिसका अर्थ होता है होशियार, समझदार। पहला शब्द है बुद्धिमान, जिसका अर्थ है होशियार। दूसरा शब्द है ईर्ष्या। दूसरा शब्द है ईर्ष्या, जिसका अर्थ है जलन। ईर्ष्या, जिसका अर्थ है जलन। तीसरा शब्द है मूर्ख, जिसका अर्थ है ना समझ। तीसरा शब्द है मूर्ख, जिसका अर्थ है ना समझ। चौथा शब्द है सर्वत्र। सर्वत्र, जिसका अर्थ है सब जगह। चौथा शब्द है सर्वत्र, जिसका अर्थ है सब जगह। पांचवा शब्द है बेहद, जिसका अर्थ है बहुत। पांचवा शब्द है बेहद, जिसका अर्थ है बहुत। छठा शब्द है सूझबूझ, जिसका अर्थ है समझदारी। छठा शब्द है सूझबूझ, जिसका अर्थ है समझदारी।
सातवां शब्द है प्रशंसा, जिसका अर्थ है बड़ाई। सातवां शब्द है प्रशंसा, जिसका अर्थ है बड़ाई। आठवां शब्द है लकीर, जिसका अर्थ है रेखा। आठवां शब्द है लकीर, जिसका अर्थ है रेखा। रेखा या लाइन भी बोल सकते हैं आप। नौवां शब्द है लज्जित, जिसका अर्थ है शर्मिंदा। नौवां शब्द है लज्जित, जिसका अर्थ है शर्मिंदा। दसवां शब्द है सदैव, जिसका अर्थ है हमेशा। दसवां शब्द है सदैव, जिसका अर्थ है हमेशा। चलो एक बार पुनः दोहराते हैं इन्हीं दस शब्दों को। पहला शब्द बुद्धिमान, जिसका अर्थ है होशियार। दूसरा शब्द है ईर्ष्या, जिसका अर्थ है जलन। तीसरा शब्द है मूर्ख, जिसका अर्थ है नासमझ। चौथा शब्द है सर्वत्र, जिसका अर्थ है सब जगह। पांचवा शब्द है बेहद, जिसका अर्थ है बहुत। छठा शब्द है सूझबूझ, जिसका अर्थ है समझदारी। सातवां शब्द है प्रशंसा, जिसका अर्थ है बड़ाई। आठवां शब्द है लकीर, जिसका अर्थ है रेखा। नौवां शब्द है लज्जित, जिसका अर्थ है शर्मिंदा। दसवां शब्द है सदैव, जिसका अर्थ है हमेशा। अब आप शब्दों के अर्थ को जान गए होंगे। अब हम प्रश्नों के उत्तर को जानते हैं। आपको यहाँ पे प्रश्न दिए गए हैं और उसके उत्तर किस प्रकार लिखेंगे, पहले हम सोचेंगे फिर उसको लिखेंगे। अभी तो मैं आपको बता रही हूँ, आप उसे याद करना और कभी कोई अलग से भी प्रश्न पूछे तो आप सोच लेना। आपको यदि पाठ समझ आ गया है तो आप उत्तर को आसानी से लिख सकते हैं, लेकिन आप कठिन शब्दों का भी अभ्यास करना, क्योंकि लिखते समय हमसे गलतियां हो जाती हैं, इसीलिए तो हम कठिन शब्द का अभ्यास कराते हैं। चलो अब हम यहाँ पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर को जांचते हैं। पहला प्रश्न दिया है, अंश सबको प्रिय क्यों था? पहला प्रश्न दिया है, अंश सबको प्रिय क्यों था? अब सोचिए, अंश सबको प्रिय क्यों था? हम्म, चलो देखते हैं उत्तर। अंश सबको इसलिए प्रिय था क्योंकि वह सबसे बुद्धिमान था।
अंश सबको इसलिए प्रिय था क्योंकि वह सबसे बुद्धिमान था। आपने भी यही उत्तर सोचा होगा, है ना? ठीक है, अब हम लिखते समय किन का ध्यान रखेंगे? शब्दों का। कहीं आप इसलिए गलत मत लिख देना क्योंकि बुद्धिमान। तो आपने जब प्रश्नों के उत्तर याद करते हैं तो इन कठिन शब्दों को एक अलग से कॉपी में लिखकर अभ्यास कर लेना। अब हम प्रश्न नंबर दो को जानते हैं। प्रश्न दो दिया गया है, अध्यापक ने श्याम पट पर लकीर क्यों खींची? अध्यापक ने श्याम पट पर लकीर क्यों खींची? सोचिए सोचिए। हाँ उत्तर है, अध्यापक ने बुद्धिमानी की परख करने के लिए श्याम पट पर लकीर खींची। अध्यापक ने, दोबारा बता रही हूँ, सुनिए ध्यान से। अध्यापक ने बुद्धिमानी की परख करने के लिए श्याम पट पर लकीर खींची। अब अगला उत्तर को देखते हैं। प्रश्न तीन है, अंश ने लकीर छोटी कैसे की? सोचिए सोचिए, अंश ने लकीर छोटी कैसे की? अंश ने पहली लकीर के बराबर में एक बड़ी लकीर खींचकर पहली लकीर को छोटा कर दिया। दोबारा से देख लेते हैं। अंश ने पहली लकीर के बराबर में एक बड़ी लकीर खींचकर पहली लकीर को छोटा कर दिया। देखा? प्रश्न नंबर चार दिया गया है, प्रणव ने अंश से क्षमा क्यों मांगी? क्या दिया प्रश्न? प्रणव ने अंश से क्षमा क्यों मांगी? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर है, प्रणव ने अंश से क्षमा इसलिए मांगी क्योंकि वह अंश से ईर्ष्या करता था। देखते हैं दोबारा से। प्रणव ने अंश से क्षमा इसलिए मांगी क्योंकि वह अंश से ईर्ष्या करता था। अब आपने इन प्रश्नों के उत्तर को समझ लिया ना अच्छे से? हम्म तो आज आपका गृह कार्य क्या रहेगा, चलो देखते हैं।
आपको गृह कार्य मिला है पाठ चार, बुद्धिमान कौन के कठिन शब्द तथा शब्दार्थ कॉपी में लिखो। आपको पाठ चार के जो कठिन शब्द दिए हैं व शब्दार्थ दिए हैं, उन्हें कॉपी में सुंदर सुंदर बिना गलतियों के लिखना है। कल मैंने आपको गृह कार्य दिया था कि प्रश्नों के उत्तर को सोचने को। मुझे आशा है आप सभी ने अपना गृह कार्य कर लिया होगा। चलो, अब मैं आपको कल के गृह कार्य का हल बताती हूँ। और देखना, क्या आपने भी यही उत्तर सोचे थे? प्रश्न का मैंने आपको दिया था, अंश कैसा छात्र था? क्या प्रश्न दिया था मैंने आपको? अंश कैसा छात्र था? तो देखिए, आपने क्या यही उत्तर सोचा? अंश बुद्धिमान छात्र था। क्या उत्तर बोला मैंने? अंश बुद्धिमान छात्र था। आपने भी शायद यही उत्तर सोचा होगा। अब मैं आपको अगले प्रश्न का उत्तर बताती हूँ। ख मैंने प्रश्न दिया था, हमेशा किसकी प्रशंसा होती थी? कौन सा प्रश्न दिया था ख में? हमेशा किसकी प्रशंसा होती थी? इस पाठ में किसकी प्रशंसा होती थी? हाँ, मैंने उत्तर आपको बता रही हूँ, तो देखना क्या आपने भी यही उत्तर सोचा? हमेशा अंश की प्रशंसा होती थी। हमेशा अंश की प्रशंसा होती थी। वेरी गुड। अगला ग देखते हैं। ग प्रश्न मैंने आपको दिया था, कैसे छात्र की सभी प्रशंसा करते हैं? क्या प्रश्न दिया था मैंने? कैसे छात्र की सभी प्रशंसा करते हैं? तो इसका उत्तर है, बुद्धिमान छात्र की सभी प्रशंसा करते हैं। क्या है इसका उत्तर? बुद्धिमान छात्र की सभी प्रशंसा करते हैं। तो आपने भी यही उत्तर सोचे होंगे। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियोस को लाइक करें। धन्यवाद।